मदनपूर में स्कूली बच्चों द्वारा स्वास्थ विभाग के सहयोग से कोरोना टिका करण जागरुकता रेली निकाली गई जिसमें जीले से रिमा गांगुली जीला समनमयक यूनिसेफ के मार्ग दर्शन में जन जागरुकता भ्यार रेली आयोजित करने हेतु लोगों को प्रेरित किया गया जिसमें वे जीले से स्वयम उपस्थित हुई इस जागरुकता रेली में सामुदाइक स्वास्थ केंदर लखराम के आर एम ए चिकिशक मनोज दुबे सामुदाइक स्वास्थ केंदर मदनपूर के स्वास्थ अधिकारी रूपम मींज स्वास्थ अधिकारी पेंडर्वा सुलोचन भगत पेंडर्वा ए एनेम निशा सरोजिनी कौशिक मितानीन के लावा अन्य मितानीन गर्भ होती महिलाएं मदनपूर ग्राम पंचायत के सरपंच मीडिल इसकूल के समस्त शिक्षक वाविद्यार्थी गार उपस्तित हुए नमस्कार मैं रीमा गांगुली डिस्टिक कॉर्डिनेटर जुनियो सबस्ते आज मदनपूर में प्लॉक बिल्धा में हम लोगों ने एक चागरुपता रैली बच्चों के द्वारा निकारा गया जिसमें टीका करण और कोविड अनुकुल विभार के लिए हम लोगों ने इसको प्रमोट किया है ताकि समाज पर एक अच्छा संदेश जाए कि ठीका करण कितना अविश्यक है स्वास्त विभाग युनिसेफ के संयोग तत्वान से ये कारेक्रम चल रहा है जिसमें हम लगातार कोविड वैक्सिनेशन और कोविड को लेकर जो विभार फालन होता है जैसे कि माक्स का प्रयोप करना, सामाजी क्दूरी और सानिटाइजर बार बार साबून से हाथ धूना ये सारी चीज़ों को लेकर एक मुहिम चल आई جा रहे है जिससे एक साशन के द्वारा हमको एक सपोर्ट के लिए हमको यहां पर नुच चार रहे है जिससे लोगों को एक जागरुप्ता के मालियम से ये संदेश देना चाह रहे हैं कि हर कोई जो भी आज के आज भी अगर टीका नहीं लगाए हैं, टीका लगाकर अपने आपको सुरक्षित करें और एक अच्छा समाज, एक अच्छा जिला और एक अच्छे राज्य को बनाने मेरा नाम रीमा गांगुली है, मैं डिस्ट्रिक मोबिलाजेशन कॉडिनेटर यूनिसेफ के तरफ से स्वास्त विभाग के साथ मैं काम कर लिए, धन्यवाद है जो कारेक्रम हैं, इसकूली बच्चों के लिए और जो हेल्थर मेले सेंटर मदनपूर है, उसको दिखते हुए हमारे जो छूटे हुए लोग है, टिकातरण में जो छूट गए हैं, बाकी बच्चे के जो घर घर टिकातरण अभ्यान चल रहा है हमारा, कुवीड टिकातरण जो छूट गए हैं, जो छूट गए हैं, जो बच्चे वे टिकातरण से लोग हैं, उनके में कुछ जागुटता है, जो बच्चे वे हैं वो आकर के स्वयम से लगवाने आए हमारे पास, स्कूल से अच्छा माध्याम हमें नहीं मिला, क्योंकि बच्चे अगर तक्ती लेकर के बैनर लेकर के नारे लगाती हुए जाते हैं, तो लोगों को उनके धर वाले परिवार वाले और उनके मोहले वालों को बहुत फारक बढ़ता है, क्यों बच्चे इस जीच को लेकर के जागरती फैल आ रहे हैं, तो हम क्यों पीछे रहे हैं, यहां आने से पहले हम लोगों ने स्कूल के चात्रों के माध्याम से एक रैली निकाली थी, कि कोरोना का टीका बहुत जरूरी है, आप उसको लगवाएं, कोई भी बचे मत, और सासंद की जैसे की मनसा है कि 90 परशन लोगों को ठीका करण लगना है, सत परशन तो मुश्किल जेजा, लेकिन 90 परशन कम से कम टच करें, और उसमें कुछी लोग बच गया है, जिसमें की गरभवती हैं, सिश्यवती माताय हैं, और कुछ गंभीर बिमारी वाले लोग हैं, जो कि अपोस कर रहे हैं कि नहीं हम न परशन रखा हुआ है, और जिले से मेरा रिमा मेरम आई हुई है, तो एनसी वाले जो एनसी वाले कुछ लोग खत्राते हैं, इक गरभवती माताय हो गई, उनको कि समें ठीका लगना चाहिए, तो इस वीडियो के मात्यम से मैं बोलना चाहूँगा कि एनसी वालों को कोई ख लगना है, क्योंकि वो 28 दिन में उसके कब्रेश पूर हो जाता है, 28 दिन के बार दूसरा रोस उनको लग जाएगा, तो वो कंप्लिटेड हो जाएगा, एक मेने के अंदर अंदर दोनों एक्स उनको लग जाएगा, और वो कोरूना जैसे महामारी जो है, उससे वो बचे रह और विम्मा गागुली वाड़ाम ने जिसको इस कारिकरम के लिए जो हम लोग को उससाहिद किया, उसके लिए भी मैं धंदिवाद कहना चाहूँगा, रूपम मिंच, कर्षित आफिसर, ऐसी मदिन पूर हमें आता है, हम लोग यहाँ पे एक जन जागरुता अभी है, जो कर करना ही लगे है, कि जितना जल्दी के टिका लगा है, ठीक ही एक रास्ता है, जो लगर को इलीट लिए रोख से, हम अन सिंगरी के सब्वो मितानीन मान घर घर जाके करोना के टिका लगवाए बलाय बर जा थान, पहली नहीं आत रहीन है, तब हो बहुत कोशिज करे हैं, सब्सक्राइब लगवाए बर अब सुरू से पूछात रही थे, मोन नाम अहिल्या यादा है, हमान सिंगरी के मितानीना, पेंडारा संकुल से हूँ, और मदनपूर भी के देखती हूँ, आज मेदनपूर में रैली था, स्वास्त वाले, तो मितानी लोग पुरा गर्भ होत लगवाए जो भी है ठीका और छोटे-छोटे भच्चे को बला करती का लगवाती है, दो सार से तो कोरोना काल में जूज रही है, एक दिन भी घर में नहीं रहती, और जा जा कर टीका बला बला कर लगवा रही है, थोड़ा बहुत बच्चा है, बागी टीका हन्रेट होने हो जाए लिए और कोई कोई गर्भाती भी लगवा रही है और सिस्वाती भी लगवा रही है मैं मितानी मोर नाम रागनी कौसिक है मैं मितानी ना प्राम कोल्या भाठा सिंघरी से हां मैं काम है कि मैं मितानी स्वास्थ से और मितानी स्वास्थ में काम कर रहा था हूं गर्वती मन का टीका लगवाना पुरा मतब गर्वती से छोटे बच्चा सीशु बच्चा है पुरा टीका लगाना मैं इसमें मतलब स्वास का मैं पुरा देखता है ले जाकर हास्पीटल में जाज करवाना पहचान करवाना हिलाज करवाना काम है और अभी जो ठीका करन हैं कोरोना कोईट का इसमें मतलब सहयोग देते हैं मितानी सब ही मितानी नहीं पुरा सा योग देते हैं पुरा सब को टीका लग गया सीर फोर दो साल से करोना वाला टीका लगा थे हमर गामा बाकी सब को इनलग गहे घर घर जाके जागरुप करें हैं सब लग टीका लग चुके हैं मात्र जेख जादत विमारी है गर्वती सिसुवती आई में कुछ बचे हैं बांकी पूरा हो गए टीका करां मैं लता सा हूँ ग्राम मदनपूर स्वास्थ मितानी मदनपूर से हरीश मारवा की रिपोर्ट 36 गड़ विजन टीवी